हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हेल्टिप्स में दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अनार के फायदे पर दोस्तों अनार बहुत ही जादा फायदे मंद होता है अनार भारत से लेकर इरान अफगनिस्तान में भी पाया जाता है भारत के हिमाचल में अनार की पैदावार बहुत जादा होती है हिमाचल के साथ ही भारत के अन्य राज्यों में भी अनार उगाया जाता है स्वस्थ रहने में इस बात की एहमियत को इस तरह से समझा जा सकता है कि इस पर कहावद भी बनी है एक अनार सव विमार आज हम आपको इसके गुड़ों को बताने जा रहे हैं साथ ही आप अनार का उपयोग किस तरह से करें किन रोगों में आप अनार को खाएं तो अनार दे सकता है आपको धेर सारे फाइदे अनार बहुत ही पुराना फल है जिसकी उत्पत्ति का इतिहास बहुत ही पुराना है इसमें कई ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं जो आपको कई तरह के से फाइदे पहुचा सकते हैं तो आप फिर पीछे क्यों रहें? तो आईए जान लेते हैं कि इसके क्या फाइदे हैं अनार में भरपूर मात्रा में फाइवर, विटामिन सी और विटामिन के होता है और ये इंस्टेंट एनरजी देने का काम भी करता है अनार के फाइदों की बात की जाए तो हर तरीके से ये फाइदे मंद ही हैं और अगर एक करके इसके फाइदे गिनाने लगें तो पूरा देन निकल जाएगा अनार खाने से रक्त के बनने में भी काफी मदद मिलती है और अगर आप सुबह को घर नास्ता करने के बाद अनार का घर पर निकाला गया जूस पीते हैं तो आपके चेहरे पे चमक आने लगेगी और आपको अनार रोजाना के कारियों में एनर्जी दिने का भी काम करेगी आईए अब नजर डालते हैं अनार के अन्य फायदों पर अनार खाने से आपको बलड प्रेसर के हाई या लो होने की परिसानी नहीं होती और आपका रक्त संचार ठीक होता है तो अगर आपको हाई या लो बलड प्रेसर की परिसानी है तो आप डेली किसी भी समय अनार खाना स इसका तो छिलका भी बहुत काम की चीज है। छिलके से एक हपते में दो या तीन बार चेहरे पर स्क्रब करने से आपकी डेट स्कीन सेल्स दुबारा से एक्ट्व हो जाती है। जिससे आपका चेहरा लगता है नया नया सा। गर्भावस्ता के दौरान अगर मा रोजाना अनार खाती है या उसका जूस पीती है तो बच्चा हेल दी रहता है। डॉक्टर्स की भी गर्वती मैला को अनार खाने की सलाथ देते हैं। अनार के और भी बहुत सारे फाइदे हैं। बस आप अनार को रोजाना लेना सुरू कर दीजिए। अनार के फाइदे आपको खुदी दिखना सुरू हो जाएंगे। दोस्तों हमारी इस वीडियो में दी गई जानकारी या उपाय बड़े बड़े वैद्यों, आयरुवेदा चार्यों और डाक्टर के परामर से बताई जाती है। तो दोस्तों ये रही आज की वीडियो, उमीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परिसानी का हल ढूंड रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूदें। धन्यवाद, नमस्कार।